नमस्कार दोस्तों, intraday stocks की डेली वीडियो में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह इस वीडियो में हम देखेंगे पांच ऐसे intraday stocks जिसे आप कल के ट्रेडिंग सेशन यानी आप सिक्स दिसंबर के लाइव मार्केट में ट्रेड करके प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारे telegram channel को आपने ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी जाके ज्वाइन कर सकते हैं। telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेटेस्ट लाइव मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी रहती है वो हम आपके साथ में telegram channel पे शेयर करते रहते हैं, तो उसको भी आप लोग एक बार जाके चेकआउट कर सकते हैं। यदि आपको पसंद आता है तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप उसे इग्नोर कर सकते हैं, तो एक बार आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं बेस्ट फाइव intraday stocks और उनके पीछे का लॉजिक जो हम इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा दोस्तों बजाज ऑटो लिमिटेड का। आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑलरेडी बजाज ऑटो लिमिटेड एक डाउन ट्रेंड को यहाँ पे दिखा रहा है आपको। यहाँ पे दो चार दिन से इस तरीके से इस तरीके से एक डाउन ट्रेंड को आपको यहाँ पे दिखा रहा है। तो इसमें जो आज के दिन और कल के दिन एक यहाँ पे रेंज क्रिएट हुई है, ये रेंज नीचे की साइड में सपोर्ट जोन है और अपर साइड में आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन नजर आ रहा है। जिस साइड भी इसका ब्रेकआउट देखने को मिलता है सिंपली आप लोग उस साइड में ट्रेड कर सकते हैं। यदि आपको नीचे की साइड में ब्रेकआउट मिलता है तो आप लोग नीचे की साइड में सेल कर सकते हैं छत्तीस सौ छत्तीस की प्राइस पे, और आपका जो टारगेट रहने वाला है वो रहने वाला है थ्री सिक्स टू जीरो का, यानी ये जोन है इसके समथिंग आप लोग अपना टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। यहाँ एक डिमांड जोन है, यहाँ तक आप लोग टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। तो first intraday stock Bajaj auto limited, और यदि आपको बाई करने का मौका मिलता है, ये रेंज अपर साइड में ब्रेकआउट होती है तो सिंपली आप लोग थ्री सिक्स एट टू पे बाई कर सकते हैं और आपका जो टारगेट रहने वाला है वो रहने वाला है ये जो सप्लाई जोन है इस तक आपका टारगेट, यानी तकरीबन आप लोग सैंतीस सौ रुपये तक आप लोग बाइंग साइड में टारगेट है वो कल के लिए लेके चल सकते हैं, या फिर आप अपने रिस्क और रिवार्ड रेशियो के हिसाब से भी यहाँ पे जो स्टॉप लॉस एंड टारगेट है उसको भी आप लोग मैनेज कर सकते हैं। सेकंड इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा सिप्ला लिमिटेड का। सिप्ला में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक अच्छा खासा ट्रायंगल टाइप में एक पैटर्न देखने को मिल रहा है और आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन भी देखने को मिल रहा है और यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है। कल के दिन इसका ब्रेकआउट होता है ट्रेंड लाइन का और ये रेजिस्टेंस जोन ब्रेकआउट होएगा तो आपको अपर साइड में एक नया मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो सिप्ला में आपको बाई करना है वन वन टू जीरो में और आपका जो स्टॉप लॉस रहने वाला है ट्रिपल वन थ्री का, और आपको जो टारगेट रहने वाला है फर्स्ट टारगेट आपका रहेगा ग्यारह सौ पच्चीस का और सेकंड टारगेट आपका रहेगा ग्यारह सौ तीस रुपये का। ये दोनों टारगेट आप लोग सिप्ला लिमिटेड में कल के लिए प्लान कर सकते हैं। थर्ड इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा एच सी एल टेक्नोलॉजी का। एच सी एल टेक्नोलॉजी में भी आपको यहाँ पे एक सेम ही सिनेरियो देखने को मिल रहा है, आपको एक ट्राइंगल देखने को मिल रहा है और इसमें भी ऊपर साइड में आपको यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की गई है जो रेजिस्टेंस का काम करेगी और नीचे की साइड में एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की गई है जो सपोर्ट का काम करेगी। तो ज़्यादा चांसेस है यदि ये ट्रेंड लाइन ऊपर की साइड में ब्रेकआउट देती है तो सिंपली आपको बाई करना है डबल वन थ्री फोर पे और आपका जो टारगेट रहने वाला है फर्स्ट टारगेट आपका रहेगा ये जो ग्यारह सौ चालीस रुपये का और आपका सेकंड टारगेट रहेगा ग्यारह सौ पैंतालीस रुपये का। ये दोनों टारगेट आप लोग कल के लिए प्लान कर सकते हैं एच सी एल टेक्नोलॉजी में। और यदि नीचे की साइड में ब्रेकआउट होता है इस ट्रेंड लाइन का तो आप लोग इसके नीचे में सेल कर सकते हैं। जो भी आपका ये जो रेंज है मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, आप लोग ग्यारह सौ छब्बीस रुपये में आप इसे सेल कर सकते हैं और आप लोग यहाँ पे टारगेट इस जोन तक टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। ये प्राइस है दोस्तों यहाँ पे ग्यारह सौ सोलह सत्रह रुपये का आप लोग यहाँ पे टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। ग्यारह सौ छब्बीस में यदि आप लोग यहाँ पे सेल करते हो इस ट्रेंड लाइन के नीचे में तो आपका टारगेट रहेगा ग्यारह सौ अट्ठारह सत्रह के समथिंग आपका टारगेट है वो रहने वाला है। फोर्थ इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा दोस्तों हिंदुस्तान यूनिलीवर का। सेम आपको सिनेरियो हिंदुस्तान यूनिलीवर में देखने को मिल रहा है। हिंदुस्तान यूनिलीवर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एक देखिए रेजिस्टेंस जोन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे इस तरीके से साइडवेज मोमेंटम है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन है और ऊपर की साइड में एक ट्रेंड लाइन आपको देखने को मिल रही है जो रेजिस्टेंस का काम कर रही है। तो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा और सिंपली इस रेजिस्टेंस जोन का भी ब्रेकआउट होगा। तो आपका नेक्स्ट टारगेट रहेगा ये जो जोन है, यानी तकरीबन आप लोग यहाँ पे छब्बीस सौ पैंतालीस का फर्स्ट टारगेट और आपका सेकंड टारगेट रहेगा टू सिक्स सिक्स जीरो का। ये दोनों टारगेट आप लोग कल के लिए प्लान कर सकते हैं। यदि आप लोग सेलिंग साइड में जाना चाहते हैं तो आप लोग सेलिंग साइड में भी जा सकते हैं। आपका जो सेलिंग का सिनेरियो रहेगा वो रहेगा टू सिक्स जीरो सिक्स पे आप लोग यहाँ पे इससे नीचे में सेल कर सकते हैं और आप लोग यहाँ पे नीचे की साइड में बड़ा प्रॉफिट भी ले सकते हैं। ये जो डिमांड जोन है यहाँ तक इसका प्राइस है वो आपको कल के दिन देखने को मिल सकता है यदि ये स्टॉक नीचे गिरता है तो। यदि ऊपर की साइड में जाता है तो आपका जो टारगेट है वो छब्बीस सौ साठ रुपये होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों हमारा जो लास्ट इंट्राडे स्टॉक रहेगा वो है एच डी एफ सी लिमिटेड का। Only for H D F C limited, H D F C bank यहाँ पे नहीं है। इस स्टॉक को मैंने यहाँ पे इसलिए सेलेक्ट किया है कि ऑलरेडी यहाँ पे एक देखिए ये जो जोन है अपर साइड में, इसका यहाँ पे नीचे की साइड में इस तरीके से सेलिंग है, लेकिन यहाँ पे जो इसने एक जोन क्रिएट किया है रेजिस्टेंस जोन जो काफ़ी अच्छा है। इसलिए दोस्तों ये जो जोन है ये ये एक अच्छा खासा डिमांड जोन है, यानी डिमांड जोन है और यहाँ पे भी डिमांड है वो अच्छी खासी मिल सकती है क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस जोन है और रेजिस्टेंस जोन ब्रेकआउट होएगा तो ये जो आपको रैली देखने को मिली है इस तरीके से आपको यहाँ पे भी है वो रैली देखने को मिल सकती है। तो एच डी एफ सी लिमिटेड में यदि ये रेजिस्टेंस जोन कल के दिन ब्रेकआउट होता है तो आप लोग बाई कर सकते हैं टू सिक्स एट में, टू सिक्स एट टू में, और आपका जो टारगेट रहने वाला है वो है टू सिक्स नाइन जीरो का फर्स्ट टारगेट और आपका सेकंड टारगेट रहेगा टू सेवन डबल जीरो का, यानी आप लोग टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड का जो मैक्सिमम टारगेट है वो आप लोग कल के लिए प्लान कर सकते हैं एच डी एफ सी लिमिटेड में। और आप लोग अपना स्टॉप लॉस है वो आप अपने रिस्क के हिसाब से इसमें एंटर कर सकते हैं, या फिर ये जो कैंडल है रेड वाली इसके लो में आप लोग अपना स्टॉप लॉस एंटर कर सकते हैं। सो ये है दोस्तों बेस्ट फाइव intraday stocks जिसे आप लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करके और आप लोग प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी research ज़रूर कीजिएगा और किसी भी स्टॉक्स में ट्रेड और इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह ज़रूर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।